हलो दोस्तों नमस्कार कुमार रिपेरिंग हाउस में एक बार सभीधर सुकर का स्वागत है दोस्तों आज हमारे पास मच्छड मारने का जो बेट होता है वो रिपेर के लिए आया है और देख सकते हैं हमारे पास जो है बेट मिटर यह अभी काम नहीं करता है यह अभी डेट प्रोब्लम में है और जिसे इसे ओन करते हैं जो वर्किंग का जो लाइट जलना चाहिए वो लाइट अभी नहीं जलता है आने कि इस रिजन में अभी डेट प्रोब्लम में है तो दोस्तों यह बेट मिटर जो है तो आज हम लाइप पुरूबड के साथ रिपेर करके दिख दिखाएंगे आप सभी को तो इससे पहले चोटी सी रिक्वेस्ट है जो देख सकते हैं वार्किंग का जो लाइट है यह जलना चाहिए जब हम आन करेंगे तब तो यह अभी आन भी नहीं हो रहा है और काम भी नहीं कर रहा है तो दोस्तों चलिए हम इसकी आज कोज देखना चाहते हैं तो नौटिफिकेशन घंटी को आल पर सेट कर लेजेगा तो चलिए दूस्तों हम इस बेट की रिपेरिंग करने की जो तरीका है वह आप सबको हम सिखाएंगे इससे पहले जो इस कुरूप लगी हुई है सभी स्कुरूप को हम बाहार निकाल लेते हैं उसके बाद हम इसकी टेस्टिंग करके देखेंगे कहां से यह प्रोब्लम हुआ है तो जो धकन लगी हुई थी उसे हम खोल के बाहर निकाल चुके हैं अब यहां देख सकते हैं छोटा सा बैटरी लगे हुआ है 0.3 एंपियर की और इस इस बैटरी की केनेक्शन को हम सब जो 3.7 वोल्ट हमें देखने को मिलता है और चार वोल्ट से थोड़ी सी कम है तो अब जो है दोस्तों इसकी हम टेस्टिंग कैसे करेंगे यहां दोनों हाथों से ऐसे पकड़के रखेंगा पूस बटन जो है वरकिंग का जो पूस बटन है यह मीटर का बैट की जो पूस बोल्ट हो जाती है तो दोस्तों इस रिजन में बैटरी की भी प्रोबलम हो सकती है और चार्ज की भी प्रोबलम हो सकती है तो चलिए हम 10-15 मिनट के लिए हम इसे चार्ज में लगा लेते हैं और उसके बाद दुबारा फिर से हम मल्टी मीटर के दुबारा इसे हम सेट करके देखने वाले हैं तो दोस्तों जो हमारे पास उसे पकड़ कर रखे हैं और इसमें देख सकते हैं रेट कलर का लाइट जलता हुआ दिखाई देता है आने कि यह जो बैटरी हमारे लगी हुई है मास्कीटो बैट पर यह भी चार्ज ले रही है तो दोस्तों कुछ मिनट दो- और जैसे ही 10 मिनट हो जाएगे दोस्तों हम इसकी टेस्टिंग फिर से दुबारा हम मल्टी मीटर के दुबारा करके दिखाएंगे तो थोड़ी दिर वेट कर लेते हैं तो दोस्तों यह 10 मिनट तक हो जुका है अब चलिए हम इसकी टेस्टिंग फिर से दुबारा करेंगे म जैसे पूस बटन को पेस्ट करेंगे और हमारी सफलाई अगर घट जाती है दोस्तों तूस रिजन में बैटरी की भी सिकाईत हो सकती है तो चलिए हम चेक करके देखते हैं मल्टी मीटर के द्वारा तो देख सकते हैं साड़े चार बोल्टे की करीब आ चुका है अब चलिए जैसे हम पूस बटन को पेस्ट करते हैं अब देखते हैं इसकी सफलाई कितनी हो जाती है दोस्तों तो देख सकते हैं यह जैसे हम इसे पूस करेंगे और यहां देख सकते हैं कोई भी करेंट अभी नहीं आ रही है तो यहां मल्टिमीटर के द्वारा हम चेक कर पा रहे हैं दोस्तो जैसे पूस करते दोस्तो यह एक दसमोलब एक वोल्ट हो जाता है और इसमें जो बैटरी की सपला है दोस्तो यह काम नहीं करता है यह बैटरी बैट चुका है और इस रिजन में बैटरी सौटेज हो चुका है दोस्तो यह बैटरी सौट है तो इस बैटरी की जगह हम दूसरा बैटरी को चेंज करके और दुबारा आप सब को हम चेक करके दिखाएंगे तो दोस्तो मास्कीटो बेट जो होता है दोस्तो इसमें बैटरी की अधिकतर प्रोब्लम हमें देखा गया है कहीं सारे हम मास्कीटो बेट रिपेर किया हैं उसमें से अधिकतर हमारी बैटरी के ही फॉल्ट देखा गया है यहां देख सकते हैं 0.3 वोल्ट की सप्लाई इस बैटरी पर है जो कि हमें हाप एंपियर से भी कम एंपियर की बैटरी इसमें सेट किया हुआ राता है तो इस तरह से हम सेट कर चुके हैं अब चलिए दोस्तों हम इसकी टेस्टिंग कैसे करके दिखाएं आप सबको तो हम यहा कर देख सकते हैं इसने सप्लाई अ रही है हैं यहां कंभी कर रहा है देख सकते हैं इसमें सोट हो रही है आने की फाइरिंग भी दे रही है तो इस रिजन में यह जो मच्छड मारने का बेट है दोस्तों यह हम पुरी तरह से किलिन रिपेरिंग कर चुके हैं अब इसकी टेस्टिंग जो है दोस्तों आप कर सकते हैं खुद और एसे छोटे-छोटे फॉल्ड जो है दो तो दोस्तों यह मास्क यूटो बेट जो दोस्तों एकदम ओके हो चुका है तो यह छोटा सा फॉल्ड था दोस्तों अपने घर पर भी हर कोई रिपेर कर सकेंगे तो छोटा सा इंफॉल्मेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल पर नहीं है चैन कोु बेट है पुकाव प्राइस साफ्ति आ कर दो एक कर सक्ते हो बेट कर से समोट वीद्ट में पारी है यह बेड़का है आ पा वी टो बाटारी है झाल म हो जो पिजेखार्ये दोरा कि दोत्रे को मुतार से चैनल में तो हूब कोष एक हम जो है धो शो पाह फूब किता प्य